नमस्कार आप सभी को। आज छत्तीसगढ़ इतिहास की क्लास वापस से स्टार्ट हो रही है, है ना। जहाँ पे हम लोग ने छोड़ा हुआ था उससे आगे चलेंगे, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ का इतिहास प्रागैतिहासिक काल स्टार्ट हुआ था, पाषाण युग था। पाषाण युग में पूरा पाषाण हो गया था, मध्य पाषाण काल हो गया था, उत्तर पाषाण काल हो गया था, ठीक है। पाषाण काल चार भाग में विभाजित किया था हमने, है ना। तो तीन हो गए थे, चौथा क्या था? नवपाषाण काल, है ना। तो हेडिंग क्या डालोगे? प्रागैतिहासिक काल में ही नवपाषाण काल। नवपाषाण काल में पहला लिखना साक्ष्य में, है ना। साक्ष्य कहाँ कहाँ से मिले हैं हमको, तो साक्ष्य कहाँ कहाँ से मिले हैं पहले में लिखना। अच्छा पहले सुन लीजिए, सुनते सुनते क्लास में आप नोट्स अगर बनाओगे तो बहुत सारी चीज़ें छूट जाएंगी। वापस से नोट्स को फिर से बनाने के लिए जब बैठोगे वापस वीडियो चालू करके तो जगह नहीं रहेगा वहाँ पे, थोड़ा सा कचड़ा जैसा हो जाएगा, ठीक है, इधर विधर हो जाएगा। पहले क्लास सुन लिया करिए आप, है ना। किसी की भी क्लास होती है पहले अच्छे से सुन लो, टाइम निकाल के एक दो घंटा वापस से क्लास को अच्छे से बना लो फिर, है ना, नोट्स जो बनाना है आपको क्लास का, ठीक है, वैसा करते हैं। पहले सुनते रहो, सुनने के बाद जब नोट्स बनाने के लिए बाद में बैठोगे वीडियो को वापस से चालू करके तो बहुत सारी चीज़ आपको याद रहेंगी, है ना, तो ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा ध्यान से सुनोगे तो, ठीक है। तो साक्ष्य में पहला क्या लिखेंगे? अर्जुनी, है ना। अर्जुनी कहाँ पे? दुर्ग में। अर्जुनी कहाँ पे? दुर्ग में, ठीक है। अच्छा वाला अर्जुनी नहीं है, उत्तर पाषाण काल वाला अर्जुनी नहीं है, वो अर्जुनी राजनांदगांव जिले में था, डोंगरगढ़ तहसील में, है ना। ये अर्जुनी जो है गुंडरदेही तहसील में, दुर्ग जिले में है, ठीक। अर्जुनी कहाँ? दुर्ग में। उसके बाद दूसरी जगह क्या है? चितवा डोंगरी, राजनांदगांव में, चितवा डोंगरी हो गया। तीसरी जगह है टेरम, टेरम, है ना। टेरम कहाँ है? रायगढ़ में। टेरम कहाँ है? रायगढ़ में। तो तीन जगहों से क्या मिला है? नवपाषाण काल के साक्ष्य मिले हैं। कौन कौन सी जगह है? अर्जुनी है दुर्ग में, चितवा डोंगरी है राजनांदगांव में, टेरम है रायगढ़ में, है ना। साक्ष्य के बाद अपन देखते हैं चित्र, है ना, जो शैल चित्र मिले हैं, शैल चित्र। अच्छा साइन लैंग्वेज वाली मैम नहीं थी तो मैं जितना नहीं है अभी, है ना, तो हो सके वो मंडे ट्यूसडे से जुड़ेंगी तो जितना हो सके मैं ब्लैक बोर्ड में लिखूंगा, आप आपस अपने से उसको कनेक्ट कर लीजिएगा, है ना। मैं मेन मेन वर्ड लिखूंगा, कनेक्टिव वर्ड नहीं लिखूंगा, है ना, ठीक है। शैल चित्र रंग कैसा था? भूरा रंग था, है ना, भूरे रंग का।
भूरे रंग का। शैल चित्र भूरे रंग का था। मानव आकृति, मानव आकृतियां थी, मानव और पशु की आकृति, है ना, मानव व पशु आकृति। शैल चित्र में शैल चित्र भूरे रंग का था, आकृति किस किस की थी? मानव आकृति थी और पशु की आकृति थी, है ना। यहाँ पे औजार की आकृति नहीं मिली है, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे एक देखना, जब नवपाषाण काल आया है ना, तो यहाँ पे मानव का विकास देखने को मिलता था। विकास कैसे देखने को मिलता था? यहाँ पे ये धीरे धीरे विकास करने लग गए थे। तो विकास कैसे पता चलता है? ये क्या किए थे यहाँ पे? कृषि करने लगे थे, है ना। कृषि, लिखते जाना मतलब सुनते जाना, कृषि करने लगे थे, पशुपालन था, है ना, बर्तन बनाने लगे थे। खाना किसमें खाएंगे? ठीक है, कृषि करेंगे, कुछ उगाएंगे तो पकाएंगे भी ना, तो बर्तन बनाने लग गए थे, कृषि हो गया था, पशुपालन हो गया था, ठीक है, ऊन, है ना, ऊन काटने लगे थे, ठीक है। और क्या था? कपास, कपास के बारे में जानकारी थी, कपास का उत्पादन हो रहा था, ठीक है। और एक चीज लिख लो, गृह निर्माण था, है ना। अब घर बनाने लग गए थे, गृह निर्माण, है ना, घर बनाने लग गए थे। और वहां पे जो उनका परिवार था, एक का, दो का, तीन का, जैसा भी, तो अपने साथियों के साथ, अपने परिवार के साथ इस जगह पे रहते थे। कहाँ पे? जो घर बनाया था इन्होंने, उस घर पे रहते थे। तो यहाँ से पता क्या चलता है, मानव जो पहले गुफा में रहता था पूरा पाषाण काल में, वो धीरे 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 विकास करते हुए कहाँ पे आ गया कि वो गुफे से निकल के खुद का एक घर बना लिया उसने, है ना। तो यहाँ पे इसको कैसे देखेंगे कि यहाँ पे मानव जो है सामाजिक जीवन, है ना, उसका सामाजिक जीवन यहाँ पे प्रारंभ हो चुका था, क्योंकि वो खुद का एक समाज बना रहा था, है ना, सारी चीजें आ चुकी थी। तो यहाँ पे इसके सामाजिक जीवन का क्या हुआ, यहाँ पे प्रादुर्भाव हुआ, श्री गणेश हुआ, कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये चीज देख लिए, नवपाषाण काल में साक्ष्य, साक्ष्य देख लिए, शैल चित्र देख लिए, और क्या देखिए क्या क्या चीज जो विकास के क्रम में उन्होंने करना चालू कर दिया था। कृषि, पशु, पशुपालन, बर्तन, ऊन काटना, कपास उत्पादन, है ना, और बर्तन बनाना और घर का निर्माण करने लगे थे, ठीक है। यहाँ तक हो गया, घर में रहने लगे थे। अब यहाँ पे एक चीज आप लोग ले लेना, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, उत्तर पाषाण काल और नवपाषाण काल। इसमें एक लिख लेना, उन्नीस सौ दस, 1910 में क्या हुआ था, छत्तीसगढ़ के, है ना, शैल चित्र की सबसे पहले खोज छत्तीसगढ़ शैल चित्र है ना, गुफा में जो चित्र था, सर्वप्रथम खोज किसने की थी? एंडरसन, है ना। खोज किसने किया था? एंडरसन। एंडरसन कौन था? ये अंग्रेज था, अंग्रेज इतिहासकार था, है ना। इसी ने शैल चित्र की खोज की थी छत्तीसगढ़ में, सबसे पहले इसने पढ़ा था। शैल चित्र कहाँ पे सबसे पुराना? सिंगनपुर। तो सिंगनपुर की भी खोज अगर पूछा जाए तो सिंगनपुर की भी खोज किसने की थी? इसी ने की थी, है ना। शैल चित्र सिंगनपुर गुफा में था, तो सिंगनपुर गुफा की खोज, शैल चित्र की खोज किसने? एंडरसन ने। एंडरसन कौन था? अंग्रेज इतिहासकार था। हो गया यहाँ तक। अब नवपाषाण काल आपका यहाँ पे समाप्त हो जाता है। एक चीज और लिख लेना, जो चितवा डोंगरी है, चितवा डोंगरी है ना, जो चितवा डोंगरी की गुफा है, इसकी खोज किसने की थी, है ना। तो यहाँ पे दो नाम है और बहुत इंपॉर्टेंट है ना। नवपाषाण काल में चितवा डोंगरी की खोज, एक है भगवान सिंह बघेल, है ना, भगवान सिंह बघेल, और दूसरा नाम है रमेंद्र नाथ मिश्र, रमेंद्र नाथ मिश्र, ठीक है। भगवान सिंह बघेल और रमेंद्र नाथ मिश्र। नवपाषाण काल आपका यहाँ पे समाप्त हो जाता है। स्क्रीनशॉट लेना ना, फटाक से ले लो, है ना। हो गया, चलिए ये साफ कर दे रहा ना। अभी हेडिंग डालना, प्रागैतिहासिक काल हो गया, आद्य ऐतिहासिक काल, बस एक ही चीज है उसमें, है ना। हेडिंग क्या डालोगे छत्तीसगढ़ के इतिहास में? आद्य ऐतिहासिक काल। हेडिंग डालना है आपको आद्य ऐतिहासिक काल, है ना, आद्य ऐतिहासिक काल। क्या था आद्य ऐतिहासिक काल में? पुरातात्विक साक्ष्य जो पहले भी थे वो थे, है ना, पुरातात्विक साक्ष्य थे, लिखित साक्ष्य थे, लेकिन पढ़ा जा सका क्या उसको अभी तक से? नहीं, पढ़ा ही नहीं गया है, ठीक है। तो अभी जैसे भारत के इतिहास में आप लोग पढ़ रहे होगे, है ना, सिंधु घाटी की सभ्यता वो किस काल की थी? तो आद्य ऐतिहासिक काल की थी, है ना। सिंधु घाटी की सभ्यता आद्य ऐतिहासिक काल की थी, ठीक। तो उसमें साक्ष्य पढ़े गए क्या? नहीं, जो पुरातात्विक जो चीजें हैं उन्हीं के आधार पर वो जो था, वो जो इंडस वैली जो सभ्यता थी उसके बारे में हमको उस काल की जानकारी मिलती है, ठीक है।
चलिए, तो आद्य ऐतिहासिक काल, इसी में क्या हुआ था? तांबे की खोज हुई थी, तांबा मिला था, है ना। तो इसी में पहले क्या आता है? ताम्र युग आएगा, है ना। पहले क्या आएगा? ताम्र युग। इसी के बाद क्या आएगा? लौह युग आएगा। और दोनों किस में है? ताम्र युग आ गया, फिर क्या आया? लौह युग आ गया, ठीक है। इसमें एक चीज ये हुई थी कि इन्होंने तांबा, है ना, तांबा और टीन को मिला के क्या बनाया था? पीतल बना लिया था, है ना, कांसा। यहाँ पे एक तीसरी धातु क्या मिल जाती है? कांसा, पीतल, जो घर में होता है, ठीक है। तो क्या किया था इन्होंने? तांबा और टीन को मिला करके कांसा बना लिया था, ठीक है। अब सुनना, जो आद्य ऐतिहासिक काल है और जो उसी में जो ताम्र युग और जो लौह युग है, है ना, इसके ज्यादा साक्ष्य छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में नहीं उपलब्ध हैं। हमारा जो छत्तीसगढ़ क्षेत्र है यहाँ पे आद्य ऐतिहासिक काल के साक्ष्य ज्यादा मौजूद नहीं है, बहुत थोड़े थोड़े मात्रा में मिलती है, दो तीन विशेष चीजें मिलती है वो बताऊंगा, लेकिन भरपूर साक्ष्य नहीं मिलते हैं। एक विशेष चीज मिलती है यहाँ पे, साक्ष्य लिखते चलेंगे, है ना। एक विशेष चीज क्या मिलती है यहाँ पे? मध्य प्रदेश में एक जगह है बालाघाट, है ना, बालाघाट। बालाघाट कहाँ है? मध्य प्रदेश में। यहाँ पे क्या मिला? यहाँ पे 424, 424 ताम्रास्त्र, है ना, तांबे के औजार, 424 ताम्रास्त्र मिले, तांबे के औजार मिले, है ना। अब इसमें तांबे के औजार में था क्या क्या? इसमें था सब्बल था, सब्बल है ना, सबको पता है, सब्बल था, सपाट कुल्हाड़ी थी, सपाट कुल्हाड़ी थी, और ये सब कौन सी धातु से बने थे? सब तांबे से थे, है ना। सब्बल था, सपाट कुल्हाड़ी थी, ठीक है, तांबे से। जबलपुर में एक अलग से कुल्हाड़ी मिली है, ठीक है, जबलपुर में बालाघाट में 424 ताम्रास्त्र मिले, तांबे के औजार। जबलपुर में क्या मिला? कुल्हाड़ी मिला अलग से, है ना। यहाँ पे और भी क्या मिला है, जो बालाघाट है वहाँ पे 424 तांबे के जो वो हैं, तांबे के जो औजार हैं, उसके साथ यहाँ पे चांदी की भी वस्तुएं मिली हैं, चांदी की भी वस्तुएं मिली हैं, है ना।
चांदी, तांबे की अन्य वस्तुएं भी मिली है, ठीक। तो आद्य ऐतिहासिक काल में जो अपन देख रहे हैं साक्ष्य में बालाघाट में 424 ताम्रास्त्र, 424, 424 तांबे के औजार, है ना। उसमें क्या था? सब्बल था, सपाट कुल्हाड़ी थी। जबलपुर से एक अलग कुल्हाड़ी मिली है। चांदी के भी क्या मिले यहाँ पे, एक चौथा धातु भी मिल गया, है ना। चांदी के भी यहाँ पे कुछ कुछ वस्त-, वस्तुएं मिली हैं, और कोई कोई वस्तुएं तो अक्षय हैं, है ना, वो क्षय नहीं हुआ है, ठीक है। चलिए साक्ष्य में ये लिख लिए। अब इसमें एक चीज लिखना, एक चीज लिखना, महापाषाण स्मारक, है ना, महापाषाण स्मारक, महापाषाण स्मारक जो जानता है उनको याद आ रहा होगा ये, है ना। क्या थे महापाषाण स्मारक? आद्य ऐतिहासिक काल में जब किसी की मृत्यु हो जाती थी, है ना, जब किसी की मृत्यु हो जाती थी तो शव का उस समय अग्नि संस्कार नहीं होता था, दाह संस्कार नहीं किया जाता था, जमीन के नीचे गाड़ दिया जाता था। और ऐसा नहीं कि डायरेक्ट गाड़ दे रहे हैं, ठीक है। तो जो बड़ा बड़ा शिलाखंड होता था, पत्थर होता था, बड़ा बड़ा जो पत्थर होता था शिलाखंड, है ना, तो क्या करते थे उसको, बड़े बड़े शिलाखंडों को पहले क्या किया जाता था, जो शरीर है, है ना, जो शव है, उसको गड्ढा करके नीचे दफन किया जाता था, ठीक है, नीचे दफन किया जाता था। तो कैसे लिखूं इसको मैं, पूरा लिखना पड़ेगा, है ना, शव को गाड़ने के लिए, है ना, बड़े बड़े पत्थर, बड़े पत्थर को जब, अ, शव को नीचे र-, डाल दिया जाता था, है ना, वो दफन कर दिया जाता था, उसके ऊपर बड़े पत्थर से उसको कवर किया जाता था, है ना, बड़े पत्थर को रख दिया जाता था, है ना, बड़े पत्थर से, बड़े पत्थर से ढका जाता था। शव नीचे है, ऊपर में पत्थर है, ठीक है। तो ये जो है, ये जो बड़ा पत्थर है, है ना, इसको क्या कहा जाता था, इसी को महापाषाण स्मारक कहा जाता था। क्या कहा जाता था? इसी को महापाषाण स्मारक कहा जाता था। और जो समाधि होती थी, समाधि जो नीचे समाधि है, है ना, नीचे जो समाधि है उसको क्या कहा, उसको क्या कहा जाता था? उसको लिखना पुष्ट तुम्ब, पुष्ट तुम्ब, पुष्ट तुम्ब, है ना। दूसरा नाम इसी का लिखना डॉलमैन, पुष्टतुंब कहा जाता था, उसी को और क्या कहा जाता था? डॉलमेन, है ना। जो महापाषाण स्मारक है वो किसको किसको कहा जाता था? शव को दफन करने के बाद जो शिलाखंड ऊपर से लगा दिए रहते थे स्मारक के जैसे, उसको महापाषाण स्मारक कहा जाता था। नीचे जो समाधि होती थी उसको पुष्टतुंब या फिर डॉलमेन कहा जाता था। इसीलिए इस काल को और क्या कहा जाता था? महापाषाण काल कहा जाता था। इसीलिए महापाषाण काल कहा जाता था। क्यों? क्योंकि बड़े बड़े पाषाणों का उपयोग होता था, है ना, तो इसीलिए इसको क्या कहा जाता था? महापाषाण काल भी कहेंगे। ठीक, अब ये जो महापाषाण स्मारक जो मिले हैं, है ना, वो कौन कौन से स्थान में मिले हैं? महापाषाण स्मारक जो मिले हैं वो छत्तीसगढ़ में देखेंगे तो दुर्ग, रायपुर और बालोद, है ना, दुर्ग, रायपुर और बालोद में मिले हैं। तीन जगह हो गया। इसके अलावा अगर छत्तीसगढ़ से बाहर देखते हैं तो यूपी में भी मिला है और उड़ीसा में भी मिला है। छत्तीसगढ़ में कहाँ कहाँ पे मिला है स्मारक? दुर्ग में, रायपुर में और बालोद में। छत्तीसगढ़ के बाहर में उड़ीसा में और उड़ीसा में मिला है। और कहाँ पे मिला है ये? मध्य प्रदेश में, सॉरी, है ना, उड़ीसा और मध्य प्रदेश में। चलिए एक चीज और लिखना, धनोरा, है ना, धनोरा कहाँ पे है? दुर्ग में। महापाषाण स्मारक यहाँ पे मिल गए। अब एक जगह धनोरा, धनोरा है ना, धनोरा है दुर्ग में। यहाँ से क्या मिले हैं? महापाषाण स्मारक। कितनी संख्या में? पांच सौ, फाइव हंड्रेड, है ना, पांच सौ महापाषाण स्मारक एक ही जगह से। जगह का नाम क्या है? धनोरा। धनोरा कहाँ पे? दुर्ग में। ठीक है, ये चीज हो गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, इसी में एक चीज और लिख लेना, इसको ढूंढा किसने? जे आर कांबले। क्वेश्चन आता है जे आर कांबले, है ना, और रमेंद्रनाथ मिश्र। जे आर कांबले और रमेंद्रनाथ ने धनोरा में, दुर्ग में जो 500 महापाषाण स्मारक मिले हैं उसको ढूंढा किसने है? जे आर कांबले और रमेंद्रनाथ मिश्र ने। दोनों क्या हैं? पुरातत्वविद हैं, पुरातत्वविद हैं और इतिहासकार हैं, है ना, इतिहासकार हैं और पुरातत्वविद हैं। ठीक, धनोरा में हो गया। चलिए अब लिखना बालोद में, है ना, बालोद में चार जगह हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, लिखते चलना, सुनना भी मत लिखना। सोरर, सोरर है ना, चिरहुरी, सोरर, चिरहुरी या फिर चिरचारी। सोरर हो गया पहला, दूसरा चिरहुरी या चिरचारी हो गया, तीसरा है कबराहाट, कबराहाट, उसी का दूसरा नाम है करही भदर, है ना, कबराहाट या करही भदर। कितने नाम हो गए? सोरर, चिरहुरी या चिरचारी, कबराहाट, करही भदर। यहाँ पे क्या मिला है? बालोद में है तीनों जगह। और यहाँ पे क्या मिला है? यहाँ पे तीनों जगह पे आपको क्या मिलेगा? ताम्रयुगीन, ताम्रयुगीन आवास, है ना। नवपाषाण काल में आवास बनना स्टार्ट हो चुका था, नवपाषाण काल में घर बनने चालू हो चुके थे। तो ये लोग पीछे जाएंगे क्या? वापस से गुफा में थोड़ा ना जाएंगे रहने, है ना। तो वो घर का जो सिलसिला है बनने का आगे भी चलते गया। यहाँ पे जो मिले हैं जो आवास, उसको क्या कहेंगे? ताम्रयुगीन आवास कहेंगे। और यहीं पे क्या मिलता है? पाषाण घेरे। पाषाण मतलब पत्थर, है ना। पाषाण घेरे मतलब घर की जो बाउंड्री होती है, जो आंगन, अपन क्या करते हैं, लकड़ी से, बाड़ा से बाड़ा बांधते हैं, या फिर मिट्टी से या फिर ईंट से ऐसा बनाते हैं ना। तो उन्होंने क्या किया था, पत्थर के घेरे थे, उसी को क्या कहते हैं? पाषाण घेरे, ठीक है। आवास, ताम्रयुगीन आवास और पाषाण घेरे दोनों कहाँ से मिले हैं? बालोद में एक जगह है, तीन जगह, सोरर, चिरहुरी या चिरचारी, कबराहाट या करही बदर, ठीक है। बालोद में एक और जगह है जो कि बहुत विशेष है, करका भाटा, है ना, करका भाटा। यहाँ पे क्या मिला है? पाषाण घेरे, पाषाण घेरे। दूसरा क्या मिला है? लोहे के औजार, है ना, लोहे के औजार। अभी तक लोहे के औजार नहीं थे, यहाँ पे लोहे के औजार तो आ गया ना, ताम्र युग के बाद लौह युग भी, ठीक है। पाषाण घेरे, लोहे के औजार, और एक बहुत विशेष चीज मिलती है, मृद भांड, है ना, सिंधु घाटी की सभ्यता का मृद भांड।
अब वो कहाँ का था वो नहीं पता, लेकिन मृदभांड यहाँ पे जो मिला है, है ना, जो सिंधु घाटी सभ्यता में प्रचलन में था। क्या क्या मिला? करका भाटा से पाषाण घेरे, लोहे के औजार और मृदभांड। और बालोद से ही, बालोद में ही है ना ये भी, करका भाटा भी कहाँ है? बालोद में है, ठीक। और बालोद की तीन जगह, सोरर, चिरहुरी, चिरचारी, कबराहाट, करही भदर, ठीक है, तीन जगह ये हो गया था। करका भाटा भी हो गया, दो लाइन और लिख लो फिर खत्म हो जाएगा आद्य ऐतिहासिक काल, ठीक है। दो लाइन क्या लिखना है, चलिए यहाँ पे लिखना है ना, सर्वाधिक, सर्वाधिक स्मारक, महापाषाण स्मारक, सर्वाधिक महापाषाण स्मारक कहाँ पे मिले हैं? महापाषाणिक स्मारक कहाँ पे मिले हैं? बालोद में, है ना, जहाँ पे तीन जगह है और करका भाटा करके चार जगह बालोद में मिले हैं। इसको ध्यान से लिखना, ध्यान से सुनना। सर्वाधिक महापाषाणिक स्मारक, सर्वाधिक महापाषाणिक स्मारक कहाँ पे? बालोद में। और सर्वाधिक अवशेष, है ना, अवशेष किसके? महापाषाणिक स्मारक के अवशेष। सर्वाधिक महापाषाणिक स्मारक के अवशेष कहाँ पे मिला है? मुजगहन, मुजगहन, मुजगहन रायपुर में ही है, है ना, मुजगहन, ठीक है, धरसीवा तहसील में है ये मुजगहन, रायपुर लिख देता हूँ, ठीक। सर्वाधिक महापाषाणिक स्मारक मिले हैं बालोद में और सर्वाधिक महापाषाणिक स्मारकों के अवशेष मिले हैं मुजगहन रायपुर में, ठीक है। यहाँ तक हो गया, आद्य ऐतिहासिक काल सबका खत्म हो गया। कुछ और लिखना है, दो लाइन और लिख लो जो छूट गया है मेरे से। सर्वाधिक जानकारी है ना पाषाण काल के बारे में ना, पाषाण काल में दो चीजें छूट गई है। सर्वाधिक जानकारी, सर्वाधिक जानकारी कहाँ से? सर्वाधिक जानकारी कहाँ से? कबरा पहाड़, है ना, मध्य पाषाण युग वाला सर्वाधिक जानकारी कबरा पहाड़ से। और सबसे प्राचीन गुफा में सिंगनपुर, सबसे प्राचीन गुफा में सिंगनपुर और सर्वाधिक जानकारी कबरा पहाड़, सर्वाधिक जानकारी कबरा पहाड़ से हो गया। सबसे लंबी गुफा, सबसे लंबी गुफा, सबसे लंबी गुफा बोतलदा, ठीक है। अब कबरा पहाड़, बोतलदा, सिंघनपुर सब कहाँ है? रायगढ़ में है, है ना। सब कहाँ है? रायगढ़ में है। सर्वाधिक महापाषाणिक स्मारक कहाँ पे मिला? बालोद में। सर्वाधिक महापाषाणिक स्मारकों के अवशेष मुजगहन रायपुर में। सबसे प्राचीन गुफा सिंघनपुर गुफा। सबसे सर्वाधिक जानकारी कबरा पहाड़ से और सबसे लंबी गुफा बोतलदा है, ठीक है। तो ये आपका खत्म हो जाता है। इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना जो देख के लिख रहे होंगे। वाइट बोर्ड में बड़ा बड़ा लिखना रहता है करके थोड़ा सा इधर विधर हो जाता है, है ना। आप वैसा नहीं लिखेंगे, आप अपने हिसाब से जमा के लिखेंगे उसको, ठीक है। अभी हेडिंग क्या डालोगे छत्तीसगढ़ के इतिहास में? अभी देखो दो चीजें हो गई, नामकरण पहला था, पहला टॉपिक क्या था? नामकरण, नामकरण हुआ। दूसरा टॉपिक क्या था? आद्य ऐतिहासिक काल, जिसमें पाषाण काल के चार विभाजन पढ़े हमने, ठीक है। तीसरा था आद्य ऐतिहासिक काल, छोटा सा था। अब चौथा चौ, चौथा चैप्टर क्या रहेगा? ऐतिहासिक काल, जिसमें सारी चीजें पढ़ेंगे, चैप्टर नहीं बोलेंगे, है ना। ऐतिहासिक काल जिसमें सारी चीजें पढ़ेंगे, आगे जो साक्ष्य के साथ पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें लिख लेना अब वैदिक युग या फिर वैदिक युगीन छत्तीसगढ़, ठीक है। क्या लिखेंगे? वैदिक युगीन छत्तीसगढ़, वैदिक काल, ठीक है, जो भारत के इतिहास में पढ़ेंगे वैदिक काल आप पढ़ोगे, है ना। तो वैदिक काल यहाँ पे भी तो आया होगा ना, कि भारत से ही चले गया होगा, छत्तीसगढ़ में नहीं आना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, हेडिंग क्या डाले? वैदिक युगीन छत्तीसगढ़। ध्यान से चैप्टर बनाते चलना। पहला हो गया नामकरण का, दूसरा हो गया प्रागैतिहासिक काल, तीसरा हो गया आद्य ऐतिहासिक काल, और ये चौथा है, क्या है ये? वैदिक युगीन छत्तीसगढ़, है ना। चौथा चैप्टर जो है वैदिक युगीन छत्तीसगढ़। अब वैदिक काल का विभाजन अपने को डिटेल में नहीं जाना है, वो आप भारत के इतिहास में पढ़ोगे, है ना। वैदिक युगीन छत्तीसगढ़, वैदिक काल कब से कब तक रहता है? 1500 से 600 ईसा पूर्व, है ना। अब वैदिक युग के दो, दो विभाजन हैं। वैदिक काल दो भागों में विभाजित है। पहला क्या है? ऋग्वैदिक काल, है ना। पहला क्या है? ऋग्वैदिक काल। दूसरा क्या है? उत्तर वैदिक काल, ठीक है। तो ऋग्वैदिक काल में जब ऋग्वेद की रचना हुई ऋग्वैदिक काल में, इसके लिए इस काल का नाम क्या पड़ गया? ऋग्वैदिक काल। और इसका कालखंड कब से कब तक है? 1500 से 1000 ईसा पूर्व तक, है ना। तो वैदिक काल में छत्तीसगढ़ क्षेत्र में या फिर छत्तीसगढ़ क्षेत्र से संबंधित ऋग्वेद में भी और उस काल में और भी जो छोटे-छोटे ग्रंथ रहे होंगे साहित्यिक ग्रंथ, उसमें भी और ऋग्वेद में भी छत्तीसगढ़ का उल्लेख या छत्तीसगढ़ का वर्णन कहीं पे भी नहीं है, ठीक है। छत्तीसगढ़ का उल्लेख ऋग्वैदिक काल में कहीं पे भी नहीं है। तो ऋग्वैदिक काल के बारे में हमको नहीं पढ़ना है। और जो बहुत विशेष चीज है विंध्य पर्वत और नर्मदा नदी, है ना, उसका भी कोई उल्लेख नहीं है। तो ऋग्वैदिक काल नहीं पढ़ना है, ठीक। ऋग्वैदिक काल बता बस दिया, बट आप हेडिंग में नहीं डालोगे। दूसरा जो रहता है वो उत्तर वैदिक काल है। दूसरा क्या है? उत्तर वैदिक काल। अभी जब तक मैं नहीं बोलूंगा कि छत्तीसगढ़ में आपको सन याद करना है, तब तक से सन याद नहीं करना है, ठीक है। इस तरफ से सन आपको कभी भी नहीं पूछा जाएगा, कभी भी नहीं, है ना। तो उत्तर वैदिक काल का 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक, ठीक है, 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक। अब देखते चलना, यहाँ पे छत्तीसगढ़ से संबंधित है ना, यहाँ पे छत्तीसगढ़ से संबंधित विवरण है ना, छत्तीसगढ़ क्षेत्र से संबंधित जो है विवरण यहाँ पे मिलने प्रारंभ हो जाते हैं, ठीक। अब बताओ, छत्तीसगढ़ दक्षिण हिस्से में है, मध्य में, दक्षिण में, है ना। तो यहाँ पे देश में जो दक्षिण हिस्सा है, है ना, देश का दक्षिण हिस्सा, उससे संबंधित जानकारी, और दक्षिण में ही क्या है, छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ से संबंधित जानकारी प्रारंभ हो जाती है, है ना, मिलनी प्रारंभ हो जाती है उत्तर वैदिक काल में, ठीक है। यहां तक सबको समझ आया, ठीक। अब इस काल में एक ग्रंथ की रचना होती है, है ना, शतपथ ब्राह्मण।
शतपथ ब्राह्मण, ठीक है। ग्रंथ का नाम क्या है? शतपथ ब्राह्मण। इस ग्रंथ में सबसे पहली बार सर्वप्रथम इसमें क्या हुआ? सर्वप्रथम छत्तीसगढ़ का उल्लेख। छत्तीसगढ़ का उल्लेख कहाँ पे सर्वप्रथम हो रहा है? शतपथ ब्राह्मण जो ग्रंथ है, जो उत्तर वैदिक काल में रचित है, वहां पे छत्तीसगढ़ का सबसे सबसे पहली बार सर्वप्रथम उल्लेख हो रहा है, वर्णन देखने को मिल रहा है, ठीक है। वर्णन, उल्लेख या फिर वर्णन लिख लेना। अब वर्णन में क्या बताया गया है यहाँ पे? कुछ तो बताया गया होगा ना इस क्षेत्र के बारे में, तभी तो पता चलेगा कि हाँ छत्तीसगढ़ की बात हो रही है, है ना, क्योंकि छत्तीसगढ़ क्षेत्र का उल्लेख है। और सर्वप्रथम कहाँ पे है ये? शतपथ ब्राह्मण जो ग्रंथ है, ठीक है, शतपथ ब्राह्मण में छत्तीसगढ़ का उल्लेख है और वर्णन है। तो इस क्षेत्र को कैसे बताया गया है कि जो छत्तीसगढ़ क्षेत्र है उसके पूर्व और पश्चिम में दो विशाल समुद्र हैं, ठीक है, है बंगाल की खाड़ी और अरब सागर, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ का जो क्षेत्र है उसके पूर्व में क्या है, पश्चिम में क्या है, दोनों में विशाल समुद्र हैं, ठीक है। लिख देता हूं यहाँ पे वर्णन में क्या है, पूर्व में और पश्चिम में क्या है, आगे ही लिख देता हूं, पूर्व में व पश्चिम में विशाल समुद्र, ठीक है। और क्या बता रहे हैं यहाँ पे छत्तीसगढ़ के बारे में? रेवा नदी, रेवा नदी, रेवा नदी एक नदी का नाम बताया गया है, रेवा नदी, ठीक है। तो किस, कौन सी नदी के बारे में बात हो रहा है यहाँ पे? नर्मदा नदी, है ना, नर्मदा नदी। उत्तर वैदिक काल में नर्मदा नदी का नाम क्या था? रेवा नदी, इसलिए यहाँ पे उल्लेख क्या है? रेवा नदी का, ठीक है। यहाँ पे उत्तर वैदिक काल प्रारंभ हुआ। छत्तीसगढ़ का, छत्तीसगढ़ का जो उल्लेख है एक ही धर्म ग्रंथ है वहाँ पे, कौन सा है? शतपथ ब्राह्मण, जिसमें छत्तीसगढ़ क्षेत्र का उल्लेख है। कहा गया है पूर्व और पश्चिम में क्या है, उसके विशाल समुद्र हैं, ठीक है। रेवा नदी एक नदी का नाम मिलता है, रेवा नदी जो वास्तविक में क्या है, नर्मदा नदी है। एक और ग्रंथ लिखना है यहाँ पे, कौशितिक उपनिषद। क्या लिखोगे? कौशितिक उपनिषद।
कौशितिक उपनिषद, कौशितिक उपनिषद हो गया। यहाँ पे क्या मिलता है? विंध्य पर्वत का उल्लेख है। आप लोग बोल रहे हो कि सर बार बार विंध्य पर्वत क्या बोल रहे हैं, अपने को क्या लेना देना है करके, ठीक। तो जो विंध्य पर्वत है, तो विंध्य जो श्रेणी है वो कहाँ पे है? एमपी में है। तो जो मध्य प्रदेश, भारत का मध्य, ठीक है, तो जो विंध्य पर्वत है उसके ऊपर वाला हिस्सा और नीचे वाला हिस्सा, तो भारत का जो विभाजक था, है ना, जो विभाजन का कार्य करता था वो विंध्य पर्वत करता था, ठीक है। तो यहाँ पे कौशितिक उपनिषद में क्या मिलता है? विंध्य पर्वत का उल्लेख मिलता है, ठीक है। यहाँ तक हो गया। अब देखो, रतनपुर जानते हैं सब कोई, तो छत्तीसगढ़ की प्राचीन राजधानी क्या थी? छत्तीसगढ़ की प्राचीन राजधानी है ना, क्या थी? रतनपुर थी। अब अलग-अलग कालों में रतनपुर का नाम अलग-अलग है, रतनपुर का नाम अलग-अलग काल में अलग-अलग है, ठीक है। तो ये सतयुग में, सतयुग में क्या है ये? मणिपुर है ना, सतयुग में मणिपुर। त्रेता युग में है क्या रहेगा त्रेता युग में? मणिकपुर, का ज्यादा जोड़ देना, त्रेता युग में हो गया मणिकपुर, ठीक है। सतयुग में है मणिपुर, त्रेता युग में है मणिकपुर, उसके बाद कौन सा युग आएगा? द्वापर युग। द्वापर में क्या है इसका नाम? हीरापुर, ठीक है। लेकिन महाभारत में जो है वो बताऊंगा, उसमें मणिपुर नाम से है। द्वापर में क्या हो गया? हीरापुर। लास्ट में कलयुग है, कलयुग में क्या है? रतनपुर, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ की प्राचीन राजधानी क्या है? रतनपुर, जिसका नाम सतयुग में मणिपुर था, त्रेता युग में मणिकपुर था, है ना, द्वापर युग में हीरापुर हुआ और कलयुग में जो है वो रतनपुर ही है, ठीक है। यहाँ तक हो गया। अब महाकाव्यों में भी उल्लेख है, महाकाव्यों में जो उल्लेख है छत्तीसगढ़ का, महाकाव्यों में उल्लेख, महाकाव्यों में उल्लेख है, ठीक है। तो कौन-कौन से महाकाव्य है? ramayan है, ठीक है। तो पहला महाकाव्य क्या लिखेंगे यहाँ पे? ramayan, ठीक है।
यहाँ पे वैदिक युग समाप्त हो गया, इतना ही है। वैदिक काल में क्या क्या देखे? ऋग्वैदिक काल में कुछ भी जानकारी नहीं मिलती है, ठीक है। उत्तर वैदिक काल में जानकारी मिलनी प्रारंभ होती है देश के दक्षिण हिस्से की, और दक्षिण में ही क्या है, छत्तीसगढ़ का भी हिस्सा है, छत्तीसगढ़ जो क्षेत्र है दक्षिण हिस्से में है, ठीक है। उसके बाद इस काल में कौन सा ग्रंथ लिखा गया? शतपथ ब्राह्मण। शतपथ ब्राह्मण में क्या हुआ? सर्वप्रथम छत्तीसगढ़ क्षेत्र का वर्णन हुआ। वर्णन कैसा? दक्षिण में, सॉरी पूर्व में और पश्चिम में क्या है? विशाल समुद्र है और एक नदी है। कौन सी नदी? रेवा नदी है ना, छत्तीसगढ़ से लगा हुआ है अमरकंटक, ठीक है। तो रेवा नदी है, वास्तविक में उस किस नदी का उल्लेख है यहाँ पे? नर्मदा नदी का, ठीक है। दूसरा है कौशितिक उपनिषद। कौशितिक उपनिषद में विंध्य पर्वत का उल्लेख मिलता है। विंध्य पर्वत उत्तर दक्षिण का विभाजक है वो, ठीक है। छत्तीसगढ़ की प्राचीन राजधानी थी रतनपुर। अलग अलग युग में अलग अलग नाम था। सतयुग में मणिपुर, त्रेता युग में मणिकपुर, द्वापर में हीरापुर और कलयुग में रतनपुर, ठीक है। चलिए अब महाकाव्यों में उल्लेख है तो पहला लिखेंगे रामायण, रामायण काल है ना, रामायण काल पहला। अब रामायण काल में क्या है, बहुत लोगों को पता है, है ना, सुन सुन के। रामायण काल में नाम क्या था छत्तीसगढ़ का? यहीं से स्टार्ट किए थे, दक्षिण कोसल था। अब दक्षिण कोसल नाम कैसे पड़ा, ये भी कहानी है। चलिए देखो, रामचंद्र जी थे, लंका गए थे। अब अयोध्या से लंका गए थे। अयोध्या कहाँ? छत्तीसगढ़ के उत्तर में। लंका, श्रीलंका कहाँ पे? छत्ती सॉरी भारत के उत्तर में अयोध्या, और श्रीलंका कहाँ? भारत के दक्षिण के भी दक्षिण में। दक्षिण के बाद एक समुद्र, समुद्र के उस पार श्रीलंका, ठीक है। तो आप ये चीज सोचो कि वो उत्तर से दक्षिण गए, क्योंकि श्रीलंका दक्षिण में ही है। तो इससे क्या कहा जा सकता है कि आर्यों का आगमन छत्तीसगढ़ में हो चुका था, है ना, क्योंकि दक्षिण में हो गया था तो छत्तीसगढ़ से ही, छत्तीसगढ़ से ही तो होके गए। तो चलिए, और इसी में राम वन गमन पथ पढ़ेंगे, जो ये होने के बाद पढ़ाऊंगा, नहीं तो मिक्स हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो इसमें पहला पॉइंट लिख लेना, पॉइंट पॉइंट में लिखना, दो दो तीन तीन चीजें हैं, ज्यादा नहीं है, ठीक है। चलिए, राम जी आगे कहाँ गए? दक्षिण में गए। दक्षिण में ही कहाँ था? दक्षिण में ही और क्या था? छत्तीसगढ़ भी गए, ठीक है। अब छत्तीसगढ़ में ज्यादातर कहाँ पे रहे थे? दंडकारण्य क्षेत्र में।
ठीक है, दंडकारण्य मतलब बस्तर वाला क्षेत्र। तो वहां पे इन्होंने क्या किया था, ज्यादातर जंगल में ही तो रहते थे ना, क्योंकि वनवास था तो जंगल में ही रहना था, इनको बस्ती में नहीं रहना था, किसी भी बस्ती में या छोटे से भी गांव में नहीं रहना था, इनको कहाँ पे रहना था, जंगल में ही रहना था। तो यहाँ पे उन्होंने बहुत सारे लोकोद्धार काम किए थे, है ना, लोक कल्याणकारी, लोक कल्याणकारी या फिर लोक उद्धार करने वाले कार्य किए थे किन्होंने, रामचंद्र जी ने। ठीक है, अब इस कार्य की जानकारी कहाँ पे मिलती है, इस कार्य की जानकारी कहाँ मिलती है, जनश्रुति, जो लोगों के द्वारा बताई जाती है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी से तीसरी पीढ़ी और हम तक पहुंची है ना। तो जनश्रुति, ठीक है, जनश्रुति के माध्यम से। और किसके माध्यम से मिलती है जानकारी कि वहां पे कुछ हुआ था, पौराणिक कथा, पौराणिक कथा। ठीक है, छत्तीसगढ़ पहुंच गए राम जी, छत्तीसगढ़ पहुंच गए, समझ गए यहाँ पे। अब देखिए, अब मैं जो मेन कहानी चालू होती है, ठीक है, विंध्य पर्वत क्यों बोल रहा था मैं, विंध्य पर्वत जो है उसके दक्षिण में, दक्षिण मतलब छत्तीसगढ़ वाला क्षेत्र हो गया, ठीक है, विंध्य पर्वत के दक्षिण में क्या था, विंध्य पर्वत के दक्षिण में एक जगह थी नागपत्तन, नागपत्तन, वहीं पे नागपत्तन के पास एक शासक थे, नागपत्तन के पास एक शासक थे, नाम क्या था उनका, कौशल, है ना, ये शासक थे। शासक थे कौन, कौशल, कौशल नाम के एक राजा थे, ठीक है, और इन्हीं के नाम पे क्षेत्र का नाम क्या पड़ गया, इन्हीं के नाम पे क्षेत्र का नाम भी कौशल पड़ा, क्षेत्र का नाम इन्हीं के नाम पे कौशल पड़ा। ठीक है, इस समय छत्तीसगढ़ की भाषा क्या थी, छत्तीसगढ़ की सर्वप्रथम भाषा कोसली। क्या है, कोसली, है ना, छत्तीसगढ़ की सर्वप्रथम भाषा कोसली थी इसी समय। ठीक है, वो भी जो राजा थे, जो शासक थे कौशल, उनके नाम पे था। ठीक है, उन्हीं के नाम पे कोसली। ठीक है, अब चलिए, ये जो कौशल थे इन्हीं के वंश में, है ना, वंश में राजा हुए एक। राजा का नाम क्या था, भानुमंत। भानुमंत की पुत्री कौन, माता कौशल्या। ठीक है, भानुमंत की पुत्री कौन? माता कौशल्या। अब माता कौशल्या का विवाह किससे हुआ? उत्तर कौशल। उत्तर कौशल के शासक कौन? उत्तर कौशल के शासक थे दशरथ, राजा दशरथ, है ना। उत्तर कौशल के शासक राजा दशरथ थे। कौशल्या का विवाह हुआ, ठीक है। कौशल्या का विवाह किनसे हुआ? राजा दशरथ से हो गया। कौशल्या किसकी पुत्री थी? भानुमंत की, ठीक है। भानुमंत का कोई पुत्र नहीं था, भानुमंत का कोई पुत्र नहीं था, इसलिए दक्षिण कौशल का राज्य भी कहाँ पे चले गया? दशरथ के पास। दक्षिण कौशल का राज्य भी किसके पास चले गया? दशरथ के पास। दशरथ तो उत्तर कौशल के राजा थे ना। उत्तर कौशल मतलब वही अयोध्या, आज की अयोध्या। उत्तर कौशल मतलब आज की अयोध्या, दक्षिण कौशल मतलब आज का छत्तीसगढ़, ठीक है। यहां तक समझ आया? भानुमंत की पुत्री कौशल्या, कौशल्या का विवाह राजा दशरथ से। भानुमंत का कोई पुत्र नहीं था, इसके लिए जो दक्षिण कौशल का जो राज्य है वो किसको चले गया? दशरथ को चले गया। अब आगे चल के कालांतर में कौन यहाँ के शासक हुए? राम जी, है ना। बाद में दक्षिण कौशल के शासक हुए, ठीक है। राम जी दक्षिण कौशल के राजा हुए, ठीक। उसके बाद उसके बाद एक लास्ट पॉइंट लिख लो इसमें। राम जी के दो बेटे थे, पहला कौन था? लव, है ना। लव कहाँ का शासक बना? जब राम जी के बाद लव और कुश शासक बने तो दो बेटे थे, है ना। तो लव को मिला उत्तर कौशल, उत्तर कौशल। उसकी राजधानी क्या थी? श्रावस्ती। राजधानी थी श्रावस्ती, है ना। और दक्षिण कौशल का राज्य कुश को, कुश को दक्षिण कौशल का राज्य मिला। दक्षिण कौशल मतलब छत्तीसगढ़, है ना। दक्षिण कौशल का राज्य किसको मिला? कुश को मिला। और इसकी राजधानी क्या थी? कुशस्थली।
कुश स्थली। ramayan काल यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। क्या हुआ था, उत्तर वैदिक काल हो गया था। उसके बाद महाकाव्यों में छत्तीसगढ़ का उल्लेख जहाँ पे मिलता है वर्णन, तो पहला जो है महाकाव्य ramayan काल देखे। ramayan काल में क्या था, राम जी जो दक्षिण गए तो इससे इससे समझ आता है, एक प्रमाण मिलता है कि जब वो दक्षिण गए तो छत्तीसगढ़ तो क्रॉस किए होंगे, है ना, श्रीलंका जा सकते हैं तो छत्तीसगढ़ से तो होके ही गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वो दक्षिण गए, दंडकारण्य के क्षेत्र में अभी भी जनश्रुति मिलती है और वहाँ पे लोक कथाएं प्रचलित हैं कि वहाँ पे जो उन्होंने लोक कल्याणकारी जन उद्धार वाले जो कार्य किए, पौराणिक कथाएं, जनश्रुतियाँ, लोक कथाएं अभी भी वहाँ पे चर्चित है, ठीक। अब देखिए दक्षिण कोसल नाम कैसे पड़ा, तो जो विंध्य पर्वत था उसके उत्तर में एक राज्य था, है ना, उसको छोड़ देते हैं। दक्षिण में एक राज्य था, नागपत्तन एक जगह थी, नागपत्तन के पास एक शासक था, नाम क्या था उनका, कौशल। उन्हीं के नाम पे राज्य का नाम कौशल, और उन्हीं के नाम पे जो उस क्षेत्र है, जो छत्तीसगढ़ क्षेत्र था, कौशल क्षेत्र, उसकी भाषा कोसली भाषा, जो छत्तीसगढ़ की सर्वप्रथम भाषा है। छत्तीसगढ़ की सर्वप्रथम भाषा क्या है, कोसली, और ये छत्तीसगढ़ी ही था। छत्तीसगढ़ी भाषा का प्राचीन नाम अगर बोले तो कोसली ही है। उस समय उसको क्या कहा जाता था, कोसली, ठीक है, हो गया। तो जो नागपत्तन के पास जो कौशल था, जो राजा था, उसी की पीढ़ी में आगे चल के एक राजा हुआ भानुमंत। उनकी पुत्री कौन हुई, कौशल्या। और कौशल्या का विवाह विंध्य पर्वत के उत्तर में जो एक राज्य था उत्तर कौशल, है ना, जो अयोध्या ही था, वहां के राजा कौन थे, दशरथ। दशरथ जी से उनका विवाह हो गया। अब भानुमंत का कोई पुत्र नहीं था तो राज्य किनको चले गया, दशरथ जी को। आगे चलकर रामचंद्र जी उसके शासक हुए, ठीक। उसके बाद लव और कुश में उत्तर कौशल दक्षिण कौशल विभाजित हो गया, तो उत्तर कौशल के शासक बने लव, जिसकी राजधानी थी श्रावस्ती, और दक्षिण कौशल के शासक बने कुश, जिसकी राजधानी थी कुशस्थली, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लेना इसका, हो गया। चलिए डालिए महाभारत काल, पांच मिनट में हो जाएगा, है ना। हेडिंग क्या डालेंगे अब, महाभारत काल। एक महाकाव्य ramayan हो गया, दूसरा महाकाव्य क्या रहेगा, ramayan काल में देख लिए छत्तीसगढ़ के बारे में।
अभी ये टॉपिक चेंज नहीं करना है ना, ये वैदिक काल में ही है। वैदिक काल में हम लोग अलग अलग छोटा छोटा टॉपिक नहीं बना रहे हैं। वैदिक काल में क्या लिख लिए, रामायण काल भी वैदिक काल में ही डाल दिए, एक छोटा सा सब हेडिंग डाल के, और उसी में क्या डाल दिए फिर से रामायण काल। अभी क्या डालेंगे, महाभारत काल। महाभारत काल, ठीक है। महाभारत काल में पांडव और क्या थे, कौरव थे, है ना। पांडव में से एक पांडव था, क्या नाम था उसका, सहदेव। सहदेव क्या था, पांडव था। इसने अपनी दिग्विजय यात्रा में, ठीक है, एक क्षेत्र विजित किया था, है ना, विजित क्षेत्र, जीता हुआ क्षेत्र, उसको इसने क्या कहा, प्राक कौशल। पढ़े थे ना महाभारत काल में, छत्तीसगढ़ का नाम क्या था, प्राक कौशल। और बस्तर वाले क्षेत्र को क्या कहा इसने, कांतार, है ना। सहदेव जो पांडव था उसने एक क्षेत्र विजित किया, उस क्षेत्र को क्या कहा, प्राक कौशल। ये क्या था, छत्तीसगढ़ वाला क्षेत्र था, ठीक है। और ये जानकारी कहाँ मिलती है, जानकारी मिलती है महाभारत के भीष्म पर्व में। महाभारत के भीष्म पर्व में जानकारी मिलती है कि सहदेव जो पांडववंशी था उसने एक क्षेत्र विजित किया था, उसका नाम क्या है, प्राक कौशल, जो छत्तीसगढ़ की बात हो रही है, ठीक है। एक और लिखना, कर्ण। कर्ण को जानते हैं, अंगराज कर्ण, है ना। कर्ण, इसने क्या किया था, इसने भी जो दिग्विजय यात्रा की थी, इसकी भी दिग्विजय यात्रा, इसमें इसने इस क्षेत्र को क्या कहा गया था, कौशल जनपद। कौशल जनपद, इसने इस क्षेत्र को क्या कहा, कौशल जनपद कहा, ठीक है। एक और चीज लिखते हैं, चित्रांगदपुर। चित्रांगदपुर किसका नाम था, चित्रांगदपुर? सिरपुर, है ना। सिरपुर का प्राचीन नाम क्या था, चित्रांगदपुर, ठीक है। और यह क्या था, सिरपुर का प्राचीन नाम चित्रांगदपुर था। और यहाँ का शासक कौन था, बभ्रुवाहन। बभ्रुवाहन कौन था, बभ्रुवाहन? अर्जुन का पुत्र था।
ठीक, सिरपुर का नाम था चित्रांगदपुर, उसका शासक था बभ्रुवाहन, और बभ्रुवाहन कौन था? अर्जुन का पुत्र था। एक और लिखना, खलवाटिका, खल ख आधा ला पूरा ला, खलवाटिका। नाम समझ गए होगे, खल्लारी को कहा जाता था। खल्लारी को क्या कहा जाता था? खल्लवाटिका। और यहाँ पे क्या है? लाक्षागृह का अवशेष कहा जाता है ना, एकदम कोई फैक्ट नहीं है, प्रमाणिक नहीं है, लेकिन लाक्षागृह का अवशेष कहा जाता था। यहाँ पे एक चीज और है, भीम खोज। दुर्योधन ने लाक्षागृह का निर्माण करवाया था पांचों पांडवों को उनकी माता सहित जला के भस्म कर देने का। वो घर क्या था? लाख का बना था, लाख, घी, भूसी, है ना, ये सब चीजों का बना था, तेल का। तो उसमें आग लगा के उनको मार देने का प्लान था उसका, ठीक है। तो लाक्षागृह भीम खोज मिला है यहाँ पे। भीम खोज में क्या है? भीम के पद चिन्ह है, भीम के पद चिन्ह मिलते हैं। जब आप मंदिर में चढ़ोगे ऊपर, खल्लारी मंदिर में, वहां पे गुफा है, पहाड़ है, वहां पे बड़ा सा एक पैर है, उसको क्या कहा जाता है? ये कि भीम का पैर का निशान है, ठीक है। तो खल्लवाटिका खल्लारी में ये चीज मिल गया। अब लिखना भांडेर, आरंग का नाम था भांडेर। आरंग का पुराना नाम क्या था? प्राचीन नाम जो महाभारत काल में था, भांडेर। इसकी राजधानी मोरध्वज की राजधानी थी ये।
वॉइस प्रॉब्लम करके मैसेज आ रहा है। वॉइस प्रॉब्लम करके मैसेज।
क्या हो गया? आवाज नहीं आ रही है? अगर आवाज नहीं आ रही होगी तो मैसेज डाल देना ग्रुप में, कल एक बार वापस से रिपीट कर दूंगा, ठीक है। तो भांडेर जो आरंग का पुराना नाम था, मोरध्वज की राजधानी थी, ठीक है। हो गया यहां तक। अब यहां पे चित्रोत्पला लिखना, चित्रोत्पला महानदी का नाम था, है ना। चित्रोत्पला किसका नाम था महाभारत काल में? महानदी का। ये प्रमाण कहाँ पे मिलता है? महाभारत के भीष्म पर्व में। महाभारत के भीष्म पर्व में महानदी का नाम क्या था? चित्रोत्पला था, ठीक है। अब देखना एक अंतिम चीज है, जांजगीर। लिखना जांजगीर। जांजगीर में क्या है? भीमा तालाब है। भीमा तालाब बहुत बड़ा तालाब है, भीमा तालाब, है ना। ये भी क्या था?
इसको किससे जोड़ के देखते हैं? किससे जोड़ के देखते हैं? ये भीम का अपभ्रंश है, है ना। भीम, भीमा जो है भीम का अपभ्रंश है, और भीम, भीम जो है महाभारत का पात्र है। ठीक है, एक चीज ये हो गया, सारी चीजें हो गई। तो महाभारत काल में क्या देखे? सहदेव जो पांडव था उसने एक क्षेत्र जीता था, उस क्षेत्र को उसने क्या कहा था? प्राक कौशल कहा था, जो कि छत्तीसगढ़ का मैदानी क्षेत्र है। ठीक है, और बस्तर वाले क्षेत्र को जो हम पढ़ चुके हैं कांतार कहा गया था। और ये प्रमाण कहाँ पे मिलता है? महाभारत के भीष्म पर्व में जानकारी जो है। उसके बाद जो कर्ण है, कर्ण में, कर्ण ने अपनी दिग्विजय यात्रा में कौशल क्षेत्र को क्या कहा? छत्तीसगढ़ क्षेत्र को कौशल जनपद कहा। दो प्रमाण हो गया। तीसरा, सिरपुर का पुराना नाम चित्रांगदपुर, वहां का शासक कौन था? बभ्रुवाहन। बभ्रुवाहन कौन? अर्जुन का पुत्र था। ठीक है, खल्लवाटी का खल्लारी, खल्लारी में एक जगह है या भीमखोज में एक जगह है बोल सकते हैं। खल्लारी के पहले भीमखोज पड़ता है। ठीक है, वहां पे क्या है? भीम के पद के चिन्ह हैं, जिसको कहते हैं कि ये भीम का, भीम के पैर का निशान है, एक बहुत बड़ा पैर का निशान है। ठीक है, और एक मान्यता यहाँ है कि यहाँ पे दुर्योधन ने क्या किया था, लाक्षागृह का जो निर्माण है, जो महाभारत में हम पढ़ते हैं घटना का, तो लाक्षागृह जो दुर्योधन ने बनवाया था वो यहीं पे बनवाया था। ठीक है, उसके बाद भांडेर, किसका पुराना नाम? आरंग का। और भांडेर किसकी राजधानी? मोरध्वज की राजधानी थी। अब महानदी का महाभारतकालीन नाम क्या है? चित्रोत्पला। कहाँ पे मिलती है जानकारी? महाभारत के भीष्म पर्व में। ठीक है, जांजगीर में क्या मिलता है? एक बड़ा सा तालाब है, भीमा तालाब, अभी भी है। ठीक है, उसको भीम से जोड़कर देखा जाता है, तो भीमा जो है वो भीम का ही अपभ्रंश है। ठीक है, महाभारत काल हो गया। कल जैन धर्म बौद्ध धर्म पढ़ेंगे, उसके बाद महाजनपद काल, फिर राष्ट्रीय राजवंश, फिर क्षेत्रीय राजवंश। थोड़ा सा स्पीडली करना है, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। चलिए, तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त होती है। कोई भी डाउट रहा होगा कुछ भी तो आप मैसेज करना टेलीग्राम में। व्हाट्सएप ग्रुप हम लोग लेफ्ट कर देंगे कुछ दिन के बाद, तो जो व्हाट्सएप में रहेगा उसको लिंक नहीं मिलेगा। अगर कोई सोच रहा होगा कि व्हाट्सएप में लिंक आ जाता है तो फिर वो उनकी गलती है। आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना है, टेलीग्राम ग्रुप में ही लिंक आएगा फिर, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा दीपावली तक। उसके बाद जो है वो जो पूरी चीज़ें जो है वो टेलीग्राम के थ्रू ऑपरेट होंगी। जो भी डाउट्स रहते हैं, आप लोग को डाउट नहीं है क्या? सब चीज़ समझ आ रहा है? डाउट है तो आप डाउट कहाँ पे डालोगे? टेलीग्राम में, ठीक है। चलिए, तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त होती है। धन्यवाद।